जब कोई फिल्म आईएएस पीसीएस के मुश्किल एग्जाम को सांप सीढ़ी के आसान गेम से समझाने की कोशिश करे ना, तो एक मिनट में समझ जाना ये फिल्म जिंदगी बदलने वाली है। शुरू किया था जीरो से, फिर धीरे धीरे पढ़ते गए और छोटी लंबी सीढ़ी चढ़ते गए। रिटन पेपर क्लियर हुआ तो आखिरी दस नंबर तक पहुंचे। काम बड़ा आसान था, पर एक छोटी सी गलती मेरे बच्चे, और वो निन्यानवे पे बैठा इंटरव्यू का सांप आपको डस के सीधा लाके पटक देगा वापस से जीरो पे। एक साल बर्बाद हुआ, अब शुरू करिए एक नया खेल, फिर से वही सांप है, फिर से वही खिलाड़ी। क्या इस बार सौ तक पहुंचेगी आईएएस पीसीएस के सपनों की गाड़ी? एकदम आसान था ना, इतना कि अब आप दूसरों को समझा सकते हो कि आईएएस पीसीएस बना कैसे जाता है। ये ताकत है सच्चे सिनेमा की जो मैंने देखा 12th fail के अंदर। अपने सर की कसम खा के बोलती हूँ मैं, 2023 में सबसे बेस्ट फिल्म है ये जो मैंने आज तक देखी। पर एक सवाल आपके दिमाग में पक्का आ रहा होगा, आईएएस पीसीएस बनने के लिए टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट पे पास लिखा होना सबसे जरूरी है। तो ये 12th fail बंदा आईएएस पीसीएस कैसे बन गया? ये तो कुछ भी नहीं है, आपको असली झटका तब लगेगा जब मैं आपको बताऊंगी। इस लड़के के हाथों में दो नली की बंदूक थी जिससे किसी जमाने में ये पुलिस ऑफिसर को उड़ाने का सपना देख रहा था। और तो सुनिए, भाई साहब डाकुओं की नगरी चंबल में पैदा हुए थे, तो ये हाथ में तलवार की जगह पेन कहाँ से आ गया? अरे वो भी छोड़ो, पॉकेट में एक रुपए का सिक्का नहीं था, फिर भी ये बंदा दिल्ली कैसे पहुंच गया? यकीन करोगे अब इतनी पावर है कि खुद के लिए एक पूरी ट्रेन अलग से बुक कर लेंगे। जी हाँ, एक 12th fail की कहानी जो सांप सीढ़ी सीधा जीरो से शुरुआत करेंगे। देखो, बॉलीवुड की शक्तियों का गलत इस्तेमाल हमेशा किया जाता है, पर पब्लिक अब होशियार है, हर बार बहकावे में पड़ती कहाँ है। लेकिन कभी-कभी इस खजाने से हीरा बाहर निकलता है, वो जो सौ साल बाद भी उतनी ही तेज चमक मारेगा जैसे पहले दिन थी। 12th fail Bollywood का वही कोहिनूरी हीरा है जो स्क्रीन पे ऐसा सिनेमा दिखाता है जैसे मानो अपनी जिंदगी दोबारा जी रहे हो आप। सबसे बढ़िया चीज सरप्राइज फैक्टर, आपको उम्मीद नहीं है जिस फिल्म से, वो आपको थिएटर के अंदर ऐसा एक्सपीरियंस देगी जो लाइफ टाइम साथ रहेगा। 3 idiots तो सबने देखी होगी, फिल्म नहीं जिंदगी थी वो, कहानी फिक्शनल हो सकती है लेकिन इमोशंस हम सबके असली थे। वही सेम मेकर्स ने 12th fail को बनाया है और यकीन करो 3 idiots से बेहतर है या नहीं मैं नहीं बोलूंगी, पर उसके बराबर ये फिल्म जरूर खड़ी होगी। बहुत टाइम बाद एक ऐसी फिल्म बनी है जिसको ना सिर्फ पूरी फैमिली के साथ आप देखोगे, बल्कि जो पूरी फैमिली को एक दूसरे के नजदीक लेकर आएगी रियल लाइफ में। और हाँ, ये समझने की गलती मत करना कि नाम 12th fail है, आईएएस पीसीएस का टॉपिक है तो फिल्म काफी बोरिंग होगी, पढ़ाई लिखाई की बातें होंगी पूरे टाइम। जी बिल्कुल नहीं, अंदर आपको प्रॉपर सस्पेंस मिलेगा, थ्रिल मिलेगा, रोमांस मिलेगा और सबसे जरूरी ढाई घंटे एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट। जब किसी एक्टर से अच्छी खासी जान पहचान होने के बावजूद पूरी फिल्म में आप उसको एक सेकंड भी पहचान ना पाओ, उसको बोलते हैं सच्ची एक्टिंग। vikrant massey, भाई साहब अंडररेटेड एक्टर्स की कोई फैक्ट्री होगी ना तो उसमें विक्रांत साहब को सीईओ बनाया जाएगा। टैलेंट का बाप है ये एक्टर। फिल्म के पहले सीन से लेकर एकदम आखिरी क्लाइमेक्स वाला गुड बाय, vikrant massey कहाँ गए मुझे तो समझ ही नहीं आया, गिरगिट की तरह रंग बदल के गायब हो गए। मेधा शंकर, ये नाम पहली बार सुना होगा हंड्रेड परसेंट लोगों ने, और अब हंड्रेड परसेंट मुझे यकीन है कि इस फिल्म के बाद हंड्रेड परसेंट इनको सर्च करोगे गूगल पे।
विमेन एम्पावरमेंट के लिए फिल्मों में सिगरेट, शराब, डांस होना जरूरी नहीं है, कभी कभी सिर्फ अच्छी एक्टिंग काफी होती है। मेधा जी से सीखो। तो बॉस 12th fail को मेरे पास कुछ और है नहीं फाइव स्टार्स के अलावा देने को। हंड्रेड परसेंट मास्टरपीस, जिंदगी बदलने वाला सिनेमा, सल्यूट। एक स्टार फिल्म का मुश्किल सब्जेक्ट इतनी आसानी से दिखाना, वो भी एंटरटेनमेंट के साथ। दूसरा, इसी टॉपिक पर बन चुकी हजारों फिल्मों से अपनी फिल्म को अलग खड़ा करना, डायरेक्शन पावर जिंदाबाद। तीसरा, सिर्फ फिक्शन नहीं रियल लाइफ को चेंज करने वाला मैसेज, सच्ची पावर ऑफ सिनेमा। चौथा, फिल्म का क्लाइमैक्स, काफी टाइम बाद ऐसी बॉलीवुड फिल्म जो आंखों में पानी लेकर आएगी। और पांचवा सबसे जरूरी परफॉर्मेंस, विक्रांत सर की एक्टिंग नंबर वन। जी हाँ, सर बोलना पड़ेगा, ऐसा काम करने के बाद इज्जत दिल से निकलती है। और मेधा शंकर का सपोर्टिंग रोल हंड्रेड परसेंट मैजिक, नारी शक्ति सिनेमा की दुनिया में ऐसी दिखती है, शक्ल भूल नहीं पाओगे। वेट मत करो बॉस, टिकट अभी बुक करो आप विद फैमिली। मान लो सिनेमा नहीं, एक बार दोबारा खुद से मिलने जा रहे हो, बचपन से प्रेजेंट पूरा सफर। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.